Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं निहारिका। सो फ्रेंड्स, गर्मियां आ चुकी हैं और गर्मियों का मतलब है आम का सीज़न, और आम हम सबको पसंद है और गर्मियों में हम आम से काफ़ी सारी डिशेस बनाते हैं। तो आज मैं आपके लिए दो बहुत ही आसान आम से बनी हुई डिश लेकर आई हूँ। सो फ्रेंड्स, पहली डिश जो मैं यहाँ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है mango float, काफ़ी आसान है। और दूसरी डिश जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है Mango Stuffed Kulfi. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बनाऊंगी mango float. Mango float काफ़ी आसान डिश है और ये बिल्कुल केक के जैसे लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक बड़ा आम लिया, उसको मैंने चॉप कर लिया और मैंने यहाँ पे दो तरह के बिस्किट लिए हैं। एक साइड मैंने डाइजेस्टिव बिस्किट लिया है, उसको पीस लिया है, और दूसरी साइड मैंने यहाँ पे ओरियो बिस्किट लिया है, इसको भी मैंने पीस लिया। आप अपनी पसंद का कोई भी बिस्किट ले सकते हो, आप चाहो तो एक ही बिस्किट से बना सकते हो। यहाँ मैंने ली है दो कप व्हिपिंग क्रीम। अगर व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आप अपने घर में जो फ्रेश, अ, मलाई होती है उसको फेंट के भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ लिया है आधा कप मिल्क और यहाँ मैं ले रही हूँ दो टेबलस्पून कंडेंस मिल्क। ये भी मैंने घर पर बनाया है, बहुत आसान है, आपको बाज़ार से लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको चीनी और दूध को अच्छे से पकाना है तो ये कंडेंस मिल्क बन जाता है। काफ़ी सारे वीडियो हैं यूट्यूब पे, आप देख सकते हो कैसे बनता है कंडेंस मिल्क। तो गाइज़, मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो एक कांच का बोल लिया है और मैं यहाँ पे जो बिस्किट मैंने पीसा था, ये डाइजेस्टिव बिस्किट, उसको मैं स्प्रेड कर रही हूँ। कई लोग इसको पीसते नहीं हैं, डायरेक्ट, अ, जो बिस्किट होता है उसको दूध में डुबाकर भी लेयर बनाते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसको पीसा है। आप चाहो तो बिना पीसे भी बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लेयर बना ली है और इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करने के लिए मैं यहाँ पे दूध ऊपर से डालूंगी, जिससे ये थोड़ा सा गल जाएगा। तो इस तरह से आपको दूध ऊपर से स्प्रेड करना है। सो, दोस्तों, मैंने यहाँ पे बिस्किट की लेयर बना ली है। अब हम बढ़ेंगे आगे की स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे जो मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है उसमें मैं मिलाऊंगी दो बड़े चम्मच कंडेंस मिल्क और इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और इसी, अ, मिक्सचर में मैं मिलाऊंगी जो कटे हुए, अ, आम जो हमने काट के पहले से रखे थे उनको मैं मिक्स कर दूंगी। तो इस तरह से आपको अच्छे से फेंटना है। गाइस, व्हिपिंग क्रीम बनाना बहुत इजी है, आप घर पे बहुत आसानी से बना सकते हो अगर आपके पास नहीं है तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ जो चंक्स काटे थे आम के वो मैं यहाँ पे मिला रही हूँ और थोड़े से मैंने आगे के जो डेकोरेशन के लिए उनको मैंने सेव करके रख लिया है। तो इनको मैं मिक्स कर रही हूँ, बहुत ही हल्के हाथों से हमें मिक्स करना है।
सो गाइज़ अब जो व्हिपिंग क्रीम हमने कंडेंस मिल्क और जो mango है उसको मिक्स करके बनाई थी, अब हम इसको हल्के हाथों से ऊपर से लगाएंगे। जैसे हम केक के ऊपर स्प्रेड करते हैं उसी तरह से हमें स्प्रेड करना है और इसकी एक लेयर हम बना देंगे। सो फ्रेंड्स, एक लेयर हमने बना दी है। अब हम दूसरा जो हमारा बिस्किट है उसको स्प्रेड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है ओरियो बिस्किट और इसको मैं अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी, एक लेयर बना दूंगी इसकी। सो, दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने दूसरे बिस्किट की भी लेयर बना दी है और वही सेम स्टेप करेंगे, ऊपर से हम व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे और अच्छी तरह से इसको कवर कर देंगे। सो, दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मैंने ऊपर से व्हिपिंग क्रीम अच्छे से भर दी है और मैंने पूरी तरह से कवर कर दिया है। अब जो mango के चंक्स थे जो मैंने बचा के रखे थे, ऊपर से मैं इसको डेकोरेट करूंगी। आप कोई और फल भी ले सकते हो, किसी और फल के साथ भी ये बना सकते हो और किसी भी तरह का आप ऊपर से जो भी डेकोरेशन करना चाहें वो आप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे mango चंक्स डाले हैं ऊपर से और थोड़ा सा जो बिस्किट है, डाइजेस्टिव बिस्किट, ऊपर से मैं इसको स्प्रिंकल करूँगी और इसको हम करेंगे एक से दो घंटे के लिए रेफ्रिजरेट। हमें फ्रीज नहीं करना है, हमें रेफ्रिजरेट करना है। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसको आप अच्छे से सर्व करिएगा अपने मेहमानों को, अपने घर वालों को। और खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है, बिल्कुल केक जैसा लगता है। और मैंने यहाँ पे दो लेयर बनाई है तो काफ़ी delicious और दो तरह के बिस्किट का टेस्ट इसमें आता है। सो गाइज़, आप देख सकते हो दो घंटे बाद मैंने इसको निकाल लिया है और जैसा कि आप देख पा रहे हो कि दो लेयर्स अलग से दिख रही हैं इसमें और ये बिल्कुल सर्व करने के लिए रेडी है। तो जैसे आप केक को कट करते हो उसी तरह से इसको कट करके आपको सर्व करना है और इसको ठंडा ठंडा खाना है। काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी नई डिश है और काफ़ी आसान डिश है, इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसमें जो व्हिपिंग क्रीम है, कंडेंस मिल्क है, ये बिल्कुल घर पे बन सकता है, तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखिए मैं इसको सर्व कर रही हूँ। तो मैंने इसको इस तरह से केक के जैसे काटा है।
तो दोस्तों, अब मैं इसको थोड़ा सा टेस्ट करके देखूंगी और आप देख पा रहे होंगे कि दोनों लेयर अच्छे से दिख रही हैं और काफ़ी अच्छे से ये ठंडा हो गया है और खाने में बहुत delicious है। इस डिश को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, काफ़ी आसान है और काफ़ी नई डिश है, तो इसको आप ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको कैसे लगी। तो चलिए मैं इसको जल्दी से फिनिश कर लेती हूँ, फिर बनाती हूँ दूसरी डिश। सो, दोस्तों, मैंने फिनिश कर लिया है mango float, काफ़ी अच्छा था। चलिए बनाते हैं हमारी दूसरी डिश, वो भी बहुत आसान है, Mango Stuffed Kulfi. उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक ग्लास फुल फैट मिल्क और इसे हम लो फ्लेम पे बॉईल करेंगे। चलाते रहना है आपको इसे और आप ध्यान रखिएगा, आपको इसको छोड़ना नहीं है वरना ये नीचे से जल जाएगा। तो चलाते रहना है और इसको तब तक चलाना है जब तक ये आधा ना हो जाए। और मैंने यहाँ पे लिया है एक पिंच सैफरन, केसर के धागे लिए हैं और उस पर थोड़ा सा मैंने दूध डाल दिया है और उसको ऐसे ही छोड़ दिया है जिससे उसका कलर आ जाए। तो आप देख सकते हो दूध काफ़ी हद तक पक चुका है और मैं यहाँ मिला रही हूँ आधा कप चीनी, या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चीनी मिला सकते हैं, जितनी भी आप चीनी मिलाना चाहें, कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग इसमें मिक्स करिए। और चीनी को मैं दूध के साथ अच्छे से मिक्स करूँगी और इसको फिर से बॉईल करेंगे। सो गाइज, अब मैं मिक्स करूंगी जो केसर वाला दूध हमने बनाया था वो हम इसमें मिक्स करेंगे और इसको फिर से चलाएंगे। इसको आपको लगातार चलाते रहना है वरना दूध नीचे से जल सकता है। और अब हम थोड़ा सा समय बचाने के लिए इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, उसमें दो से तीन चम्मच मैंने दूध मिला दिया और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। और मैं अब इसको दूध में मिक्स कर दूंगी, जो हम कुल्फ़ी का मिक्सचर बना रहे हैं उसमें हम मिक्स कर देंगे। और आप देखोगे कितनी जल्दी ये गाढ़ा होने लगेगा। आपको इसको लगातार चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है वरना लम्स पड़ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कुल्फ़ी का मिक्सचर ऑलमोस्ट रेडी है, गाढ़ा हो गया है। बस मैं गैस को बंद करने वाली हूँ और हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। दोस्तों, कुल्फ़ी का मिक्सचर जो है वो ठंडा हो चुका है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी एक बड़ा चम्मच इलायची पाउडर और ये इलायची पाउडर मैंने घर में ही कूट लिया है। आपके पास मार्केट का पिसा हुआ हो तो आप वो भी मिक्स कर सकते हैं। और फिर हम इसमें मिलाएंगे घर की जो मलाई होती है वो मैं इसके अंदर दो से तीन बड़े चम्मच जो फ्रेश क्रीम या मलाई है वो मिक्स करूँगी।
और फिर मैं इसमें मिलाऊंगी दो बड़े चम्मच कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क बनाना बहुत इजी है। अगर आप चाहोगे तो मैं इसका कंडेंस मिल्क कैसे बनाते हैं उसका वीडियो भी मैं अपलोड करूंगी, वरना यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियो हैं, आप उस पर देख के कंडेंस मिल्क बना सकते हैं। और अब मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए ब्लेंड करूँगी अच्छे से। और यहाँ पे मैं हैंड ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ, आप इस प्रोसेस को मिक्सी में भी कर सकते हैं। सो, दोस्तों मैंने यहाँ पे कुल्फ़ी का मिक्स है उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे अब मिक्स करूँगी इसमें कटे हुए पिस्ता। आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें मिक्स कर सकते हैं। और अब ये कुल्फ़ी मिक्स है वो फ्रीज़ होने के लिए रेडी है, लेकिन अब मैं इसमें देने वाली हूँ एक ट्विस्ट। इसको मैं mango के अंदर स्टफ़ करके फ्रीज़ करूँगी। सो गाइज़ मैं जिस तरह से यहाँ पे आम को कट कर रही हूँ और इसकी गुठली निकालूंगी उसी तरह से आपको करना है। थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा कि आम जो है वो फटे नहीं। तो इसका जो मैं यहाँ पे ये आप देख सकते हैं जो इसका फ्रंट पोर्शन मैं निकाल रही हूँ, इसको आपको फेंकना नहीं है, ये ढकने के काम आएगी आगे। तो जिस तरह से मैं यहाँ पे गुठली निकाल रही हूँ बिल्कुल वैसे ही आपको इसकी जो गुठली है उसको निकालना है। फिर हम इसमें कुल्फ़ी को स्टफ़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आम की गुठली है उसको निकाल लिया है और जो भी ये आम का पल्प निकलेगा उसे हमें दोबारा इसमें भर देना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ अपना कुल्फ़ी मिक्स। इस तरह से आप कप या ग्लास के अंदर आम को रख दीजिए, फिर उसमें कुल्फ़ी जो मिक्स है उसको हमें डालना है और इसको कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए आपको फ्रीज़ करना है। सो फ्रेंड्स पाँच से छः घंटे हो चुके हैं। आप देख सकते हो हमारी जो मैंगो स्टफ़ कुल्फ़ी है अच्छे से फ्रीज़ हो गई है और काफ़ी ठंडी है। तो चलिए अब इसको हम काट लेते हैं। सो फ्रेंड्स इस तरह से जो पीलर है उससे मैं इसका जो छिलका है उसको पील कर लूँगी। काफ़ी ठंडा है इसलिए मैंने इसको एक कपड़े से पकड़ा हुआ है और उसके बाद मैं इस तरह से इसको कट कर लूँगी।
तो आप लोग देख सकते हैं कितने सुंदर और कितने अच्छे से हमारी जो कुल्फ़ी है वो जम चुकी है और कितनी delicious लग रही है खाने में। सो गाइज़ ये भी बहुत आसान है, आप इसको ज़रूर बनाइएगा। और इस तरह की कुल्फ़ी मैंने चांदनी चौक में खाई थी और वहाँ पे काफ़ी सारे फलों में कुल्फ़ी मिक्स जो है वो स्टफ़ करके फ्रीज़ करके देते हैं। तो आप ये कुल्फ़ी किसी भी फल के साथ बना सकते हो। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगी। I hope आपको दोनों Recipes पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।